हेलो एवरिवन ! अगर आपका प्लांट भी इस तरह से ऊपर की और पढ़ता जा रहा है या फिर इसमें फलावरिंग हो चुकी है या आपके प्लांट में फलावर नहीं आ रहे हैं तो कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जैसे रोज हो गया है विसकस हो गया मोगरा हो गया इन में कटिंग करना जरूरी होता है इन प्लांट की दोस्तों कटिंग करने से ही इसमें फ्लावर आता है और ये इसी तरह से बुसी बनाया जाता है और आपको अगर बंच में फ्लावर चा कट करने से पहले आप जिससे भी कट कर रहे हैं उसे अच्छी तरह से सेनिटाइस कर लीजे और अपने प्लांट में अच्छी तरह से वाटरिंग कर लीजे इन प्लांट्स में कटिंग करने के बाद फंगस लगने का डर रहता है इसलिए मैं आपको बताऊंगी कि कटिंग करने के बाद आपको क्या करना यह देखे मैंने इसको कट कर लिया है आपके पास अगर कोई फंगी साइड पाउडर हो तो आप उसको यूज कर सकते हैं वरना जहां से आपने कट किया है आप वहां पर अपने घर में रखे हुई हल्दी को या तो गीला करके लगा दीजिये या फिर ऐसे ही लगा दीजिये मैंने इस लिए पहले यह भूर्टिंग कर लिती अब मैं इसको लगा दूंगी यहां भी फंगस लगने का दर खतम हो जाएगा